नमस्कार दोस्तों, मैं विकास गौतम आप सभी का स्वागत करता हूं GyanSagar Classes के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। दोस्तों, पिछले वीडियो में हमने बात की थी SSC cgl के सिलेबस की, और आज से हम उस सिलेबस में जो शामिल टॉपिक हैं बायो के, फिजिक्स के, केमिस्ट्री के और टेक्नोलॉजी के, एक एक करके सभी को हम क्रमवार रूप से शुरुआत करेंगे। दोस्तों, ज्यादा देरी ना करते हुए आपको सबसे पहले टॉपिक जो मैं आज पढ़ाने वाला हूं शरीर के बारे में, वो है दोस्तों कोशिका विज्ञान। कोशिका विज्ञान से हमारा जो सफर है SSC cgl का, वो हम शुरू कर रहे हैं दोस्तों। SSC cgl में नाम ले रहा हूं, लेकिन समान रूप से केंद्र की जितनी भी एग्जाम है, चाहे दिल्ली पुलिस हो, Railway हो, एनटीपीसी हो, ग्रुप डी हो, ये सारी एग्जामों के लिए समान रूप से ये टॉपिक्स जो हैं वो दोस्तों यूजफुल रहेंगे, उपयोगी रहेंगे। आप सभी से मेरा निवेदन है कि वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, वीडियो को लाइक करें और GyanSagar Classes जो है उसके यूट्यूब चैनल को Subscribe करें। दोस्तों चालू करते हैं आज का टॉपिक कोशिका विज्ञान। देखिए दोस्तों, इसको इंग्लिश में हम जो है वो कह सकते हैं cell biology. Cell biology इसको हम बोलते हैं, बाईलैंग्वेज लैंग्वेज में चलेगा दोस्तों, जिसमें हम बात करेंगे हिंदी में भी और इंग्लिश में भी। यहां बात करें दोस्तों कोशिका की, तो एक वैज्ञानिक थे, इसका इंट्रो, इसकी हिस्ट्री पहले मैं बता देता हूं आपको इस पूरे चैप्टर की। एक वैज्ञानिक थे जिनका नाम था दोस्तों रॉबर्ट हुक। रॉबर्ट हुक जो वैज्ञानिक थे, उन्होंने 1665 में, 1665 में एक पेड़ देखा दोस्तों। क्या देखा? पेड़ देखा, और उस पेड़ का दोस्तों तना यानी स्टेम देखा। अब दोस्तों इस तने को अगर हम बात करें, यहां से अगर इसको काट दिया जाए, अगर यहां से इसको इस तरीके से काट दिया जाए, तो यहां पे जो ये टुकड़ा नजर आएगा इसको बोलते हैं कॉर्क। क्या बोलते हैं दोस्तों? कॉर्क बोलते हैं, ठीक है। तो इस कॉर्क में, तने के कॉर्क में रॉबर्ट हुक ने क्या खोजा था? Cell खोजा था, यानी कोशिका को डिस्कवर किया था। अब सीधी सी बात है, कॉर्क को हम नेक्ड आईज से तो देख सकते हैं, लेकिन इसके अंदर की संरचनाओं को तो हम सिर्फ सूक्ष्मदर्शी यानी इलेक्ट्रोस्कोप या माइक्रोस्कोप से ही देख सकते हैं। तो दोस्तों रॉबर्ट हुक ने भी ऐसा ही किया, इन्होंने एक माइक्रोस्कोप लिया और इस माइक्रोस्कोप में इसकी स्लाइस यानी इसका टुकड़ा, कॉर्क का टुकड़ा रखा और वहां पर उन्हें छोटे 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 इस तरीके से देखने को, संरचनाएं देखने को मिली, जिनको उन्होंने नाम दिया दोस्तों सेल्यूला। क्या नाम दिया? सेल्यूला नाम दिया। हनी बी लाइक स्ट्रक्चर यानी मधुमक्खी के छत्ते होते हैं, कॉम्ब होता है मधुमक्खी का छत्ता जो होता है, उस जैसी गोल गोल संरचनाएं उनको देखने को मिली और उसको उन्होंने नाम दिया सेल्यूला, जो बाद में क्या हो गया दोस्तों, बाद में जो नाम है वो बदल गया इसका cell. ठीक है, लास्ट में जो अपन पढ़ने लग गए कंपटीशन में या आगे जो किताबों में इसका नाम आया, वो जो नाम आया वो नाम आया cell. ठीक है, तो ये इसकी हिस्ट्री है। रॉबर्ट हुक ने 1665 में इसको खोजा था। कोशिका को किसमें खोजा था? तने की कॉर्क में खोजा था। जब सूक्ष्मदर्शी में इलेक्ट्रोस्कोप में इसको देखा तो उनको जो मिला वो नाम मिला सेलुला, मधुमक्खी के छत्ते जैसी संरचना। ठीक है, लेकिन दोस्तों बाद की खोजों में, बाद की डिस्कवरीज में पता लगा कि जो रॉबर्ट हुक ने जो cell खोजी थी वो एक cell थी डेड cell यानी मृत कोशिका। मृत कोशिका उन्होंने खोजी थी रॉबर्ट हुक ने 1665 में। बाद में एक वैज्ञानिक आए दोस्तों, कुछ साल बाद में एक वैज्ञानिक आए, करीब 10-12 साल बाद में, और उनका नाम था एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक यानी एवी ल्यूवेनहॉक, जिन्होंने जीवाणु के अंदर, बैक्टीरिया के अंदर दोस्तों कोशिका खोजी, और वो कोशिका कैसी थी? लिविंग cell थी, जीवित कोशिका थी। ल्यूवेनहॉक ने जो कोशिका खोजी वो कोशिका जो है वो कैसी कोशिका थी दोस्तों? जीवित कोशिका थी, लिविंग cell थी, ठीक है। बैक्टीरिया में खोजा, इसलिए बैक्टीरियोलॉजी का जो जनक है वो भी किसको कहा जाता है? ल्यूवेनहॉक को कहा जाता है। दोबारा सुनिएगा, रॉबर्ट हुक ने 1665 में जो cell खोजी थी वो cell खोजी थी कौन सी? मृत cell खोजी थी, यानी डेड cell खोजी थी। और उसके बाद में वैज्ञानिक आए एवी ल्यूवेनहॉक, उन्होंने कौन सी कोशिका का खोज किया? जीवित कोशिका का खोज किया एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक को। इसी वजह से, इसी वजह से जीवित कोशिका का खोजकर्ता क्या जाता है। अभी आपसे कोई पूछ लेगा, किसी एग्जाम में आपके सामने सवाल आ गया कि ये जो जीवित कोशिका खोजी थी ल्यूवेनहॉक ने, वो कोशिका किसमें खोजी थी? तो आपका आंसर जो होगा वो होगा जीवाणु में, यानी बैक्टीरिया में खोजी थी, इसीलिए इनको बैक्टीरियोलॉजी का, बैक्टीरियोलॉजी का पिता भी कहा जाता है एवी ल्यूवेनहॉक को, फादर ऑफ बैक्टीरियोलॉजी, ठीक है। तो इस पेज में हमने सिर्फ हिस्ट्री की बात की, डिस्कवरी की बात की है। एक बार इसका स्क्रीनशॉट आप ले लो, उसके बाद हम आगे चलते हैं, ठीक है। स्क्रीनशॉट लीजिए, चलिए ले लिया होगा स्क्रीनशॉट। नेक्स्ट पेज पे हम बढ़ते हैं। चलिए अगले पेज पे जब हम गए दोस्तों, तो हमने कहा कि जो कोशिका है, इस कोशिका का जो अध्ययन है, स्टडी ऑफ cell, कोशिका का जो अध्ययन है वो क्या कहलाता है? तो ध्यान से सुनिएगा, कोशिका का जो अध्ययन है दोस्तों, यहां पे हम बात कर रहे हैं कोशिका के स्टडी की। कोशिका का जो अध्ययन है वो कहलाता है दोस्तों साइटोलॉजी। कौन सी लॉजी कहलाता है? साइटोलॉजी कहलाता है। यानी साइंस की कौन सी ब्रांच में, साइंस की कौन सी ब्रांच में, कौन सी शाखा में कोशिका विज्ञान का अध्ययन किया जाता है, तो यहां जो आपका आंसर होगा वो होगा साइटोलॉजी। अब ये साइटोलॉजी नाम क्यों रखा गया है दोस्तों? देखिए ये दो भागों में टूटा हुआ है। कितने भागों में टूटा हुआ है? दो भागों में टूटा हुआ है। एक है आपका साइटो और एक है आपका लॉजी। एक तो साइटो और दूसरा नाम क्या हो गया? लॉजी। इस नाम को रखने का कारण क्या है वो मैं आपको बताना चाह रहा हूं। देखिए लॉजी जो शब्द आया है ना दोस्तों, ये शब्द आया है लॉगस से, और इस लॉगस का मतलब होता है टू स्टडी, यानी अध्ययन करना। क्या करना दोस्तों? अध्ययन करना, टू स्टडी, अध्ययन करना। और इस साइटो जो वर्ड आया है, ये वर्ड आया है दोस्तों, इसका अर्थ है साइटोप्लाज्म। साइटोप्लाज्म किसको कहते हैं? साइटोप्लाज्म कहते हैं दोस्तों कोशिका के अंदर पाए जाने वाले द्रव्य को, यानी कोशिका द्रव्य को, ठीक है। कोशिका के अंदर जो लिक्विड भरा होता है, गाढ़ा द्रव्य, उसको हम साइटोप्लाज्म यानी कोशिका द्रव्य कहते हैं। वहां से तो ये नाम लिया गया है साइटो, और लॉगस से नाम लिया गया है लॉजी। तो इसका मतलब ये हो गया दोस्तों, कोशिका का अध्ययन या कोशिका द्रव्य की पढ़ाई या कोशिका द्रव्य का अध्ययन, वो क्या कहलाता है दोस्तों? साइटोलॉजी कहलाता है। इसलिए नाम रखा गया है। ये आपको क्लियर हो गया होगा कि कोशिका का अध्ययन साइटोलॉजी क्यों है, है ना। सेल biology में अपन बोल सकते हैं, लेकिन अगर साइंटिफिक नेम की अगर हम बात करें, अगर एग्जाम के हिसाब से बात करें, तो वहां जो एग्जाम में नाम आता है वो आता है दोस्तों कौन सी लॉजी? साइटोलॉजी, ठीक है ना।
तो ये चीज भी आपको ध्यान रखनी है। उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट जो है हम आगे बढ़ेंगे वो देखिए अगले पेज पे हम बात करते हैं। देखिए कोशिका सिद्धांत ये क्या है, इसको हम इंग्लिश में बोल सकते हैं cell थ्योरी, cell थ्योरी भी कहते हैं इसको, cell कॉन्सेप्ट भी कहते हैं। दोस्तों कोशिका सिद्धांत जो है दो वैज्ञानिकों ने दिया था, एक का नाम था स्लाइडेन, स्लाइडेन और दोस्तों एक का नाम था स्वान। एक का नाम जो था स्लाइडेन और एक का नाम क्या था स्वान, टी स्वान और स्लाइडेन ने दिया था। अब यहां से सवाल क्या बनता है वो सुनिएगा आप, ये तो सब जानते हैं, अधिकतर बच्चे इसको पढ़ चुके होंगे, लेकिन सवाल क्या आता है वो सुनिएगा। सवाल ये आता है दोस्तों कि वनस्पति वैज्ञानिक यानी बॉटनिस्ट इसमें कौन था और जूलॉजिस्ट कौन था। तो ध्यान रखिएगा स्लाइडेन जो है वो वनस्पति के वैज्ञानिक थे, यानी ये बॉटनी ब्रांच से संबंधित थे, बॉटनिस्ट या बॉटनी के जो साइंटिस्ट थे ये, और ये जूलॉजिस्ट थे यानी जंतु विज्ञान या प्राणी विज्ञान से संबंधित थे, जंतु विज्ञान के वैज्ञानिक थे। ठीक है, ये ध्यान रखना, आया हुआ सवाल है पहले SSC में कि निम्न में से जंतु विज्ञानी या जूलॉजिस्ट कौन है, तो वहां जो आंसर था वो कौन सा था, स्वान, क्योंकि स्लाइडेन जो है वो बॉटनी यानी वनस्पति विज्ञान से संबंधित साइंटिस्ट है। ठीक है, अब ये कोशिका सिद्धांत में इन्होंने क्या कहा दोस्तों, इन्होंने एक बात कही, इन्होंने कहा कि जीवन की संरचनात्मक व मूलभूत इकाई, जीवन की जो स्ट्रक्चरल एंड बेसिक यूनिट है, स्ट्रक्चरल एंड बेसिक यूनिट है यानी संरचनात्मक व आधारीय इकाई है, वो कोशिका है। संरचनात्मक व आधारीय इकाई जो है दोस्तों वो कौन है, वो कोशिका है। ये बात किसने कही, ये स्लाइडेन और स्वान ने कोशिका सिद्धांत में कही, उनकी ये बात मान भी ली गई। लेकिन दोस्तों जो उनका दूसरा पॉइंट था कोशिका सिद्धांत में, स्लाइडेन और स्वान ने इस कथन के अलावा जो दूसरा कथन कहा उसमें उन्होंने कहा कि नई कोशिकाएं जो बनती है उनका निर्माण क्रिस्टल यानी हीरा बनने की भांति होता है। लेकिन दोस्तों ये तार्किक बात नहीं थी और इसलिए सिद्धांत जो है असफल हो गया। और उसके बाद में दोस्तों एक नया सिद्धांत निकल के आया जिसको हम बोलते हैं मॉडर्न cell थ्योरी यानी आधुनिक कोशिका सिद्धांत। अब आधुनिक कोशिका सिद्धांत किसने दिया उसके बारे में हम बात करेंगे। एक बार आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, एक एक हर पेज पे मैं थोड़ा थोड़ा लिख रहा हूं ताकि आपको समझने में आसानी रहे। इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, आगे बढ़ते हैं। चलिए नेक्स्ट पेज पे हम चलते हैं। तो दोस्तों कोशिका सिद्धांत की कमियों को दूर करने के लिए, उसकी कमियों को बताने के लिए मॉडर्न cell थ्योरी यानी आधुनिक कोशिका सिद्धांत प्रकाश में आया। और ये आधुनिक कोशिका सिद्धांत जो है दोस्तों ये किस किस ने दिया तो मैं आपको बताना चाहूंगा। ये दिया आपके विरचॉफ ने, विरचॉफ वैज्ञानिक, इसके अलावा आपके नेगेली, और पुरकिंजे, ये तीन वैज्ञानिक इसमें शामिल थे, विर्चॉफ, नेगेली और पुरकिंजे। इन तीनों वैज्ञानिकों ने मॉडर्न cell थ्योरी यानी आधुनिक कोशिका सिद्धांत दिया, जिसमें उन्होंने उसकी कमियां बताते हुए, कोशिका सिद्धांत की कमियां बताते हुए उन्होंने कहा कि नई कोशिकाओं का निर्माण, नई कोशिकाओं का निर्माण क्रिस्टल बनने के भांति या हीरा बनने की भांति नहीं होता है, वरन कोशिकाओं का निर्माण जो होता है वो पुरानी कोशिकाओं के विभाजन से होता है। और ये बात इतनी फेमस हो गई कि आधुनिक कोशिका सिद्धांत को सब जगह जो है मान्य घोषित किया गया। उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा कि नई कोशिकाओं का निर्माण पुरानी कोशिकाओं के विभाजन से होता है। जो न्यू cell बॉर्न होती है दोस्तों, वो ओल्ड cell या प्रीवियस cell के डिवाइडेशन से ही बनती है। और ये हम जानते हैं बात सही है, किसी पेड़ का तना जब लंबा होगा जब उसकी cell डिवाइड होगी, किसी पेड़ की जड़ तब बड़ी होगी जब उसमें cell डिवाइड होगी, ठीक है। तो जंतु देख लें चाहे पादप देख लें, पुरानी कोशिकाओं के विभाजन से ही नई कोशिकाएं बनती है। ये किसमें कहा गया? आधुनिक कोशिका सिद्धांत में कहा गया। किसने दिया आधुनिक कोशिका सिद्धांत? विर्चॉफ, नेगेली और पुरकिंजे ने दिया, ठीक है। इसके अलावा उन्होंने वो जो बात थी कोशिका सिद्धांत की कि साहब कोशिका जीवन की संरचना तो मूलभूत इकाई है, उसमें भी थोड़ा परिवर्तन किया। इन्होंने कहा कि भाई कोशिका जीवन की मूलभूत इकाई तो है, आधारभूत इकाई तो है, लेकिन एक सेकंड इसको मिटाते हैं, गलत लिख दिया, अरे भाई, कोशिका जीवन की मूलभूत इकाई तो है, ये बात तो स्लाइडेन और स्वान ने सही कही है, लेकिन विर्चॉफ नेगेली पुरकिंजे ने क्या कहा कि जीवन की मूलभूत इकाई होने के साथ साथ, होने के साथ साथ कोशिका जो है वो आनुवंशिक इकाई भी है, ठीक है, साथ साथ आनुवंशिक इकाई भी है, यानी जेनेटिक यूनिट भी है। कोशिका जीवन की मूलभूत इकाई होने के साथ साथ कौन सी इकाई भी है? आनुवंशिक इकाई भी है जीवन की। ये बात आधुनिक कोशिका सिद्धांत में विर्चॉफ, नेगेली और पुरकिंजे ने बताई, ठीक है। तो ये चीज आपके सामने हो गई। आजकल ज्यादातर सवाल जो है वो आधुनिक कोशिका सिद्धांत का आता है। कोई जमाना ऐसा था दोस्तों जब सवाल पूछा जाता था कोशिका सिद्धांत का, अभी जो ज्यादातर सवाल आ रहे हैं पिछले दो तीन साल से वो आधुनिक कोशिका सिद्धांत से आ रहे हैं, तो इस बात का भी आप थोड़ा सा ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए इसका स्क्रीनशॉट लीजिए फटाफट, फिर हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट पेज पे हम चलते हैं। देखिए आगे जब हम चले तो हमने बात की कोशिका की स्ट्रक्चर की। अब हम कोशिका की संरचना को समझेंगे, तो ध्यान से सुनिएगा। ये मैं दो प्रकार की कोशिकाएं पढ़ा रहा हूं दोस्तों। ये आपकी जंतु कोशिका है और इधर अगर हम बात करें दोस्तों तो ये आपकी पादप कोशिका है। ये आपकी पादप कोशिका है जो मैंने इस तरीके से बनाई है, और गोलाकार जो संरचना है वो आपकी जंतु कोशिका है, ठीक है। ध्यान से सुनिएगा, बहुत अच्छा है, बहुत सारे सवाल तो आपके इसी में क्लियर हो जाएंगे। देखिएगा दोस्तों, ये एनिमल cell है और एनिमल cell जो होती है जिसको हम जंतु कोशिका भी कह देते हैं। यहां पे हम लिख रहे हैं प्लांट cell यानी पादप कोशिका। देखिए किसी भी cell का स्ट्रक्चर हम पढ़ते हैं तो सबसे पहले उसका देखना पड़ता है बाहरी आवरण, आउटर कवर। तो बात करें अगर प्लांट cell की तो इसका बाहरी जो कवर है दोस्तों ये कहलाता है cell वॉल। क्या कहलाता है? cell वॉल कहलाता है, यानी इसको हम बोलते हैं कोशा भित्ति या फिर कह सकते हैं कोशिका भित्ति, कोशिका की दीवार। अब इसका काम क्या होता है दोस्तों? इसका काम होता है कोशिका की सुरक्षा करना। कोशिका की क्या करना? सुरक्षा करना, और कोशिका की एक निश्चित जो है निश्चित बाउंड्री बनाना, एक फिक्स बाउंड्री। जैसे हम अगर हमारी बात करें तो दोस्तों हमारी बाउंड्री बनाने का, हमारा स्ट्रक्चर बनाने का हमारी हड्डियां करती है, हमारी त्वचा करती है। वैसे ही प्लांट cell में cell वॉल जो है काम करती है सुरक्षा करने का, निश्चित ढांचा प्रदान करने का, स्ट्रक्चर प्रदान करने का, ठीक है। लेकिन दोस्तों जो एनिमल cell होती है उसमें cell वॉल जो है वो एब्सेंट होती है। cell वॉल क्या होती है? एब्सेंट होती है, नहीं पाई जाती, ध्यान रखेंगे, ठीक है। पादप की कोशिका भित्ति प्रेजेंट होगी जबकि एनिमल cell जो होगी वो एब्सेंट होगी। यहां तक क्लियर हो गया हमारे सामने। आगे चलते हैं। आगे जब हम चले दोस्तों तो हमने कहा कि जो cell वॉल होगी, ये जो cell वॉल होगी दोस्तों ये किसकी बनी होगी, तो आप ध्यान रखेंगे प्लांट की जो cell वॉल बनी होती है वो बनी होती है सेल्यूलोज की। शर्करा है, शुगर है, ये सेल्यूलोज की बनी होती है। हमारे दिमाग में एक सवाल आता है कि साहब सेल्यूलोज क्या है, ये कहाँ से आया प्लांट में, तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि जब पौधा उगाते हैं अपन, तो पौधा उगाने के बाद प्लांट रोप करते हैं, तो उसको उगाने के बाद में हम पौधे में पानी डालते हैं, बरसात का पानी भी उसमें आता है, मिट्टी से वो खनिज लवण लेता है पौधे की जड़ें जो है, इसके अलावा खाद हम डालते हैं, ठीक है। बहुत प्रकाश संश्लेषण से भोजन बनाती है पौधे की पत्तियां, बहुत सारी चीजें ऐसी है जिसकी वजह से केमिकल जमता जाता है, एक रासायनिक आवरण उसके प्लांट, प्लांट के तने पर, उसकी जड़ों पर, उसकी शाखाओं पर जमता जाता है, और उस केमिकल सब्सटेंस को हम क्या बोलते हैं दोस्तों? सेल्यूलोज बोलते हैं, जो उसको मजबूती देता है। क्या देता है? मजबूती देता है प्लांट को, ठीक है। जबकि जंतुओं में तो cell वॉल होती ही नहीं है, क्योंकि हमारे अंदर हड्डियां पाई जाती हैं, हम डेवलप्ड ऑर्गन्स हैं, डेवलप्ड हमारे अंदर ऑर्गन्स हैं, डेवलप्ड हम ऑर्गेनिज्म हैं, जीव भी हम डेवलप्ड हैं, तो हमारे अंदर cell वॉल का कोई काम नहीं है। ये सिर्फ किसमें पाई जाती है? प्लांट में पाई जाती है, और वो किसकी बनी होती है दोस्तों? सेल्यूलोज की बनी होती है। अब हम आगे चलते हैं। अब दोस्तों सेकंड नंबर पर जो प्लांट cell होती है उसमें सेकंड नंबर पर जो है वो पाई जाती है दोस्तों, एक सेकंड पेन बदल लेता हूं मैं। सेकंड नंबर पर जो पाई जाती है वो पाई जाती है दोस्तों प्लाज्मा मेम्ब्रेन, या फिर हम कह सकते हैं सीधी भाषा में cell मेम्ब्रेन। cell मेम्ब्रेन पाई जाती है, cell मेम्ब्रेन। cell मेम्ब्रेन को कोशिका झिल्ली भी कहते हैं, इसके अलावा प्लाज्मा झिल्ली भी हम बोल सकते हैं, ठीक है। ये जंतु कोशिका में भी प्रेजेंट होती है, भाई cell वॉल तो होगी नहीं एनिमल cell में, जंतु कोशिका में डायरेक्ट कौन होगी? Cell membrane. अब इस cell मेम्ब्रेन का वर्क क्या है दोस्तों? इस cell मेम्ब्रेन का वर्क यह है कि कोशिका में सिर्फ आवश्यक एसेंशियल पदार्थों को ये एंट्री देती है और जो अनावश्यक पदार्थ होते हैं, यूजलेस पदार्थ होते हैं, उनको ये एंट्री भी नहीं देती है और अंदर कोई अनावश्यक पदार्थ पैदा होता है उसको बाहर भी ये निकालने का कार्य करती है। किस प्रकार ये कार्य करती है, किस प्रकार इसकी प्रोसेस को क्या कहते हैं, किस प्रकार ये आवश्यक पदार्थों को एंट्री देती है, इस सारी प्रक्रिया को हम वन बाई वन हर ऑर्गन को आगे पढ़ेंगे। अभी सिर्फ मैं आपको स्ट्रक्चर समझा रहा हूं कि कौन-कौन से ऑर्गन्स जो है वो cell में पाए जाते हैं, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट नंबर जो आता है दोस्तों वो आता है न्यूक्लियस का। कोशिका के बीच में गोल संरचना जो होती है, कोशिका के बीच में गोल संरचना जो होती है दोस्तों, उसको हम न्यूक्लियस यानी केंद्रक कहते हैं, जिसकी खोज जो है रॉबर्ट ब्राउन ने की थी। विस्तृत बात हम आगे करेंगे जब एक एक ऑर्गन पढ़ेंगे। अभी आप ये सुनिएगा कि जंतु कोशिका का जो केंद्रक है ना, वो तो दोस्तों सेंटर में रहता है। कहां रहता है? सेंटर में रहता है। लेकिन जो प्लांट cell है उसका केंद्रक जो है वो सेंटर में नहीं रहता है। तो सर ऐसा क्यों है, वो सेंटर में क्यों नहीं रहता है? तो उसका कारण भी है। उसका कारण ये है दोस्तों कि पादप कोशिका के अंदर, पादप कोशिका के अंदर रिक्तिकाएं पाई जाती है। इस तरीके से एक ब्लैंक स्पेस होता है बहुत बड़ा, और ये ब्लैंक स्पेस को हम यानी खाली स्थान को हम बोलते हैं दोस्तों रिक्तिका। इंग्लिश में इसको बोलते हैं वैक्यूल्स और हिंदी में इसका एक नाम और है रसधानी। तो ये रिक्तिका जो होती है ना दोस्तों, वो जंतु कोशिका में या तो नहीं पाई जाती है या बहुत सूक्ष्म होती है, बहुत छोटी होती है। इसलिए यहां तो केंद्रक सेंटर में होगा, लेकिन प्लांट cell में रिक्तिका का साइज यानी उसका आकार बड़ा होने के कारण दोस्तों ये केंद्रक को साइड में क्या कर देती है, सरका देती है। इसलिए इसका केंद्रक जो होता है पादप कोशिका का, वो बिल्कुल सेंटर में ना होकर पार्श्व स्थिति में या नीचे की स्थिति में पाया जाता है। आशा है आप ये चीज समझ गए होंगे कि प्लांट cell का केंद्रक बीच में क्यों नहीं होता है, आधारीय भाग में क्यों होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट जो है, हर cell में दोस्तों माइटोकॉन्ड्रियाज पाए जाते हैं। इस तरीके से माइटोकॉन्ड्रिया की संरचना है। इसे कोशिका का पावर हाउस कहते हैं। इसको यूकैरियोटिक में प्रोकैरियोटिक कोशिका भी कहते हैं। इसको कोशिका का श्वसन अंग भी कहते हैं। क्यों कहते हैं, जब हम माइटोकॉन्ड्रिया पढ़ेंगे तब हम देखेंगे। अभी हम सिर्फ स्ट्रक्चर समझ रहे हैं। इसके अलावा दोस्तों कोशिकाओं में, दोनों ही प्रकार की कोशिकाओं में राइबोसोम भी पाए जाते हैं, राइबोसोम भी होते हैं। राइबोसोम आप जानते हैं सेवेंटी एस और एटी एस दोनों प्रकार के होते हैं, वो भी हम पढ़ेंगे। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर जो है इस तरीके से सुसाइड बैग नाम से एक अंग और पाया जाता है, जिसका नाम होता है लाइसोसोम। लाइसोसोम को सुसाइड बैग भी हम कहते हैं क्योंकि ये आत्महत्या थैली या आत्मघाती थैली भी होता है। इसके अलावा यहाँ पर जो है इस तरीके से केंद्रक से जुड़ी हुई कुछ इस तरीके से नलिका रूपी संरचना पाई जाती है, जिसको हम एंडोप्लाज्मिक रेक्टिकुलम यानी अंतःप्रद्रव्यी जालिका भी कहते हैं, जो कि सिर्फ यूकैरियोटिक कोशिका में मिलती है। इन सब अंगों को दोस्तों हम विस्तार से पढ़ेंगे अगले वीडियो में। आज ये सेल biology का इंट्रोडक्टरी जो है टॉपिक के रूप में हमने लेक्चर लिया था।
आशा है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। नीचे कमेंट करके जरूर बताएं दोस्तों वीडियो कैसा लगे। ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों को शेयर करिए, क्योंकि ये सफर जो हम चालू कर रहे हैं वो सफर अब रुकने वाला नहीं है। पूरा SSC का हम टॉपिक जो है वो कवर करवाएंगे। आशा है आप ऐसे ही हमें अपना प्यार देते रहेंगे। आप सभी का बहुत बहुत आभार, धन्यवाद, नमस्कार।